देखिए इस पिच के ऊपर जो जो भी अगर ये समझ रहा है कि इंडिया बहुत आसानी से जीत जाएगा, वो कहीं ना कहीं ये सोचे इंडिया जीत भी सकता है, इंडिया हार भी सकता है।
हाँ, कैच पकड़ा यार।
बच्चे ने बेचारे ने 50 की थी, उसे एम्पायर से टाइम मांग ले रोहित शर्मा।
यार ये बच्चे हैं, एजाज हेनरी तो बच्चे हैं, लेकिन ये बैटिंग में बच्चे हैं, लेकिन बॉलिंग में ये बच्चे।
अंदर है first time in this series outstanding bowling की गई है भारत की बॉलर बॉलर की तरफ से, आउट क्लास करके रख दिया न्यूजीलैंड को, शानदार बॉलिंग की गई है।
देखिए इस पिच के ऊपर जो जो भी अगर ये समझ रहा है कि इंडिया बहुत आसानी से जीत जाएगा, वो कहीं ना कहीं ये सोचे इंडिया जीत भी सकता है, इंडिया हार भी सकता है, क्योंकि यहाँ पे ये डेढ़ सौ रन भी चेस करना इतना आसान नहीं है, बहुत मुश्किल हो जाएगा। अगर दस पंद्रह रन के अंदर एक दो दो विकेट्स गिर गए इंडिया के, दस से पंद्रह रन के अंदर या बीस रन के अंदर दो विकेट्स गिर गई, ठीक है, फिर इनको जो है ना बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। क्योंकि ये मुझे ज़रूर पता कि जायसवाल हो गया या रोहित शर्मा हो गया, ठीक है, ये आते ही खुली क्रिकेट खेलेंगे। ये इनकी पूरी कोशिश होगी कि जितना जल्दी, अगर फास्ट बॉलर लग गए हैं दोनों एंड से, क्योंकि फास्ट बॉलर ज़्यादा तो बॉल करेंगे नहीं, अगर किया भी तो दो दो ओवर करेंगे, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे, या हो सकता है एक एंड से हेनरी करे, दूसरे एंड से स्पिनर लग जाए। उनकी पूरी कोशिश होगी कि जल्दी जल्दी करें रन, जितने ज़्यादा जो है हम बना सकते हैं, वरना जल्दी विकेट्स गिर गई तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी।
और यहाँ पर भाई अश्विन के हाथ में ही कैच दे दिया मोहब्बत। अच्छा मुझे लग रहा था यंग कोई बहुत खतरनाक तरीके से आउट होगा, अबे ये तो बिल्कुल ही।
हम्म।
और आप ये देखो कि भाई इससे पहले विराट कोहली ने कितना खतरनाक कैच पकड़ा है
बहुत मुश्किल से बच्चे ने बेचारे ने 50 की थी, उसे एम्पायर से टाइम मांग ले रोहित शर्मा।
यार। ये बच्चे हैं, एजाज हेनरी तो बच्चे हैं, लेकिन ये बैटिंग में बच्चे हैं, लेकिन बॉलिंग में ये बच्चे नहीं है, याद रखना। खत्म कर दिया न्यूजीलैंड को इंडिया के स्पिनर्स ना, मतलब भाई ऐसी की तैसी कर दिया न्यूजीलैंड के टॉप बैट्समैन की।
हेनरी, हेनरी गया।
वो बेशक कोई, चलो ये तो हेनरी था ना यार।
तुम ये बताओ, तुमने लाइव में पे...
जडेजा सर स्ट्राइक अगेन, और इस बार भाई एलबीडब्ल्यू नहीं, कैच नहीं, इस बार सीधा विकेटों पे निशाना।
हम्म।
और यहाँ पर आखिरी विकेट बची है यार, अभी दस पंद्रह मिनट और होते ना, आखिरी विकेट भी करती और इंडिया कल डायरेक्टली सुबह आके अपनी बैटिंग करता भाई।
हम्म।
है, इतना छुपा छुपू के क्या रखना है फिर अश्विन साहब, फिर कहीं ना कहीं अगर कैरम बॉल है तो वो फिर दिख जानी चाहिए ना जरा थोड़ा जल्दी जल्दी भी। तो दोनों गेंदें ही शानदार थी, but I absolutely loved the way he bowled to Phillips. क्या ही शानदार उसने गेंद करवाई और फिलिप्स को बल्ब फ्यूज हो गया फिलिप्स वहां पे, उसने the way he was playing T twenty के अंदाज से छक्के मार रहा था, लेकिन जिस गेंद पे वो आउट हुआ ही वाज एब्सोल्युटली क्लूलेस। तो Indian bowlers they did their job once again, शाबाश, job well done, now it is up to the batters. और डेढ़ सौ के आसपास का टोटल, अब यार इससे भी कम कितने पे रोके, <laughs> बात तो वही है कि इससे भी कम फिर कितने।
कितने पे रोके भाई, डेढ़ सौ भी, भी अब अगर थोड़ा सा इफ्स एंड बट्स वाली सूरत हाल आनी ही नहीं चाहिए। लेकिन जिस तरीके की इंडिया की बैटिंग परफॉर्म की है, अभी आपने देखा उनका वो जो इयन स्मिथ कमेंटेटर है वो भी कह रहा था किसी ना किसी तरीके से ये जो दो विकेटें रहती हैं ये कल भी आके कोई पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा खेल जाएं और पंद्रह बीस रन और ऐड करें तो फिर मजेदार काम बन जाए।
अगर आते ही सुबह नहीं आउट होते फर्ज करें ये बारह पंद्रह रन बना भी ले। देखिए कल का मैच है सारा रोहित शर्मा और जायसवाल पे, आपको मजा आएगा कल बैटिंग देखने का। जितनी आपने गिले शिकवे कदूरते नाराजगियां फलाना ढिमकाना है वो सारा कल आपका कप्तान जो है ना, और फिर ये जो है जो बहुत ज्यादा देखिए क्रिटिसिज्म करना आपका राइट है, बैलेंस्ड वे में आप उनको कुछ भी कह सकते हैं।
हो जाते हैं जब ये स्पिन ट्रैक के ऊपर खेलते हैं। और ये जो पिच है, तोबा तोबा तोबा, ये होती है सही रैंक टर्नर, सही स्पिन कंडीशन। यहाँ पे जिस तरीके से भारतीय बॉलर ने बॉलिंग की है, पहली दफा इस पूरी सीरीज के अंदर न्यूजीलैंड की जो टीम है ना वो अंडर प्रेशर नजर आ रही है। न्यूजीलैंड की टीम इस वक्त प्रेशर के अंदर है, first time in this series. Outstanding bowling की गई है भारत की बॉलर बॉलर की तरफ से, आउट क्लास करके रख दिया न्यूजीलैंड को। शानदार बॉलिंग की गई है। जितनी तारीफ करूं जडेजा की उतनी कम है, जितनी तारीफ करूं अश्विन की उतनी कम है, और जितनी तारीफ मैं करूं वाशिंगटन सुंदर की उतनी कम है। बेशक विकेटें किसी को ज्यादा मिली किसी को कम मिले, लेकिन बॉलर सारे के सारे इक्वल, जिसको कहते हैं ना, रिस्पॉन्सिबल है शानदार परफॉर्मेंस के ऊपर।
मुझे यकीन है 90 नहीं बल्कि 95% यकीन है कि ये रन चेज होने वाला है कल, ठीक है। और कल तीसरे दिन शायद पहले सेशन में जो है वो आपको मैच का रिजल्ट निकलता हुआ नजर।
कि यार आज तो मेरा बड़ा बॉल स्पिन हो रहा है। आज जडेजा ने वो स्पेल कराया है भाई, दुनिया के टॉप बैटर भी आ जाए ना इस टाइम तो जडेजा का ये स्पेल आप नहीं खेल सकते। बहुत मुश्किल था बेचारी न्यूजीलैंड टीम के लिए कि वो जडेजा का ये स्पेल खेलते। अश्विन मतलब एनालिसिस भी करते हैं, क्रिकेट भी खेलते हैं, टीम को जितवा के उसके ऊपर भी सब, मतलब is a complete package. जो अश्विन ने कैरम बॉल कराई थी फिलिप्स को, वो दुनिया में कितने लोग खेल सकते हैं यार। मतलब किसी का बहुत ही अच्छा दिन हो तो कोई वो टैकल कर सकता है। मतलब आज उन्होंने कैरम बॉल करके बिल्कुल ही डिसीव कर दिया था।
इस तरह खेलना है जिस तरह ऋषभ पंत खेला सुबह, गिल वैसा नहीं खेला, सुंदर ने फिर चार्ज करा। तो ये पिच ये है कि किसी भी टाइम आप आउट हो सकते हैं, ये इस तरह की पिच है। और कितनी देर आप सर्वाइव करते हैं, कितनी लक आपकी साथ देती है इस पिच पे, ये बहुत बहुत बड़ा सवाल या निशान होगा। चार आउट करें जी, जडेजा ने बावन रन देके, अश्विन थोड़ा एक्सपेंसिव रहा, तिरसठ रन देके तीन, एक सुंदर और एक आकाश। आकाश ने जो डंडा उड़ाया एल बी डब्ल्यू एम्पायर के देने के बाद जब रिव्यू लिया तो एज लगी थी और उसके बाद जो डंडा उड़ाया टॉप क्लास। दोनों तरफ से क्या मिस्टेक हुई, फजूल में दो दो फास्ट बॉलर खिलाए, फजूल में। हमने मैच से पहले ही कहा था कि एक फास्ट बॉलर से जाना चाहिए, फ़ायदा ही नहीं हुआ ना, बैट्समैन खिला लेते, कुछ तो सहारा मिलता, दस पंद्रह रन तो ऐड करता बैट्समैन, चाहे कोई भी खेलता, इंडिया की तरफ से भी और न्यूजीलैंड की तरफ से भी बैट्समैन डालना चाहिए था।
दूसरे रोज़ ही साफ नज़र आ रहा है कि ये मैच किसके हाथ में है। इंडिया इस मैच के बिल्कुल करीब पहुंच चुका है और जीत शायद एक आधे सेशन की दूरी पर है जो कि कल होगा। नो वन नोज के लंच तक ये मैच ख़त्म हो जाए या थोड़ा सा ऊपर जाए, बट इस मैच में पूरी तरह से 90% गिरफ्त टीम इंडिया की बन गई है। कल जब आखिरी लम्हात थे मैच में तो उसमें न्यूजीलैंड ने पलट कर एक तरह से वार किया था, पूरी तरह ग्रिप थी इंडिया की, मगर लगातार तीन विकेट गिरने के बाद न्यूजीलैंड की पोजीशन थोड़ी बेहतर हुई। मगर आज जैसी बैटिंग की, खासकर शुभमन गिल ने और ऋषभ पंत ने ज़बरदस्त किस्म की बैटिंग हुई। और शुभमन गिल के हवाले से मैं देख रहा था, उनका इंग्लैंड के खिलाफ 200 है, अभी जो बांग्लादेश के खिलाफ सीरीज खत्म हुई 100 है। तो बाज़ ऐसे हैं कि आप बड़े बड़े क्रिकेटर शामिल हो, जब रोहित शर्मा, विराट कोहली, ऋषभ पंत और बड़े जायसवाल बड़ी अच्छी फॉर्म के 59 की एवरेज उस बंदे की भी है।
नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी वीडियो में देख ही चुके कैसे पाकिस्तानी मीडिया भारतीय टीम को तीसरे टेस्ट मैच में वापसी करता देख बुरी तरह से बौखला गई है। यहां तक कि पाकिस्तानी चमचा तनवीर अहमद तो भारतीय टीम को ज्ञान तक दे रहा है, बोल रहा है कि भारतीय टीम इस मुकाबले को जीत भी सकता है नहीं भी। हालांकि भारतीय टीम ने न्यूजीलैंड की टीम के 180 रन पर 9 विकेट गिर दिए हैं। अगर न्यूजीलैंड की टीम कल को अगर 5 या 10 रन जोड़ भी देती है तो ज़्यादा से ज़्यादा न्यूजीलैंड की टीम के 180 रन हो जाएंगे, जिसमें अगर भारतीय टीम के इन रनों में से 28 रन निकाल दिए जाए तो फिर भारतीय टीम को इस मुकाबले को जीतने के लिए 150 या 160 रन बनाने पड़ेंगे। शायद भारतीय टीम की मुकाबले को बड़ी ही आसानी से जीत जाएगी। और वैसे भी भारतीय टीम इस सीरीज से पहले ही 2-0 से पीछे चल रही है, तो भारतीय टीम इस मुकाबले को इतनी आसानी से नहीं हारेगी। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या भारतीय टीम इस मुकाबले को जीत पाएगी? कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय ज़रूर देना और साथ ही आप चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।